Hello friends, welcome to civil services study circle. It's me Jayendra Tiwari. मैं आप लोगों के लिए उत्तर प्रदेश का जो इम्पोर्टेंट जीके है वो लेकर आया हूँ इस वीडियो में। ओके, एक एक पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है और सारे के सारे जो पॉइंट्स हैं ये यूपी के तमाम सारे जो एग्जाम्स होते हैं उसमें पूछे गए हैं। ठीक है, बहुत सारे इंपॉर्टेंट जो क्वेश्चंस हैं उन सबको एक जगह मैंने लिखा हुआ है। तो I hope कि आपका जो अभी वीडियो का एग्ज़ाम होना है उसमें आपको इनमें से क्वेश्चन मिल जाएगा यूपी से रिलेटेड जो कुछ भी जीके का प्रश्न आता है वो। इसके अलावा अगर आपको बहुत विस्तार से पूरा यूपी का जीके करना है तो मेरी यूपी की सीरीज़ है यूपी स्पेशल नाम से। ओके, इसका, इस पूरी प्लेलिस्ट का जो है लिंक मैं आपको नीचे दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में। उसमें I think दस या बारह वीडियोस है, आप एक एक करके सारे वीडियोस को देख लीजिए, आपका यूपी का जीके पूरा बहुत ही अच्छे से कवर हो जाएगा। ओके, इसके अलावा इस वाले वीडियो में मैं जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं वो सारे लेकर आया हूँ जो परीक्षा में पूछे गए हैं और बार बार रिपीट होते हैं, बार बार पूछे जाते हैं। ओके, तो आपको अगर ये वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना, शेयर करना अपने दोस्तों को जो कोई भी आपके जानने वाले हों और ये जो वीडियो की परीक्षा में सम्मिलित होने जा रहे हो उनको। और अगर आपने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और बेल आइकन दबाना मत भूलिएगा, जिससे कि जैसे ही मैं कोई वीडियो अपलोड करूँ आपको उसका नोटिफिकेशन डायरेक्ट आपके मोबाइल पर आ जाए और आपसे कुछ भी मिस ना हो। ओके, और ये जो वीडियो है इसकी पीडीएफ आपको टेलीग्राम ग्रुप पर मिल जाएगी। टेलीग्राम पे मेरा ग्रुप है, उसका नाम है gate circle UPPSC exam. Okay, तो इस नाम से है, आप डालोगे तो सर्च बॉक्स में इस नाम से आपको मिल जाएगा। ठीक है, तो वहां पर इसकी पीडीएफ आपको अवेलेबल हो जाएगी। ठीक है, चलो स्टार्ट करते हैं। उत्तर प्रदेश का पुनर्गठन किस तारीख को हुआ था, कब हुआ था? एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को। ये डेट याद रखिएगा, कई बार पूछा जाता है ये प्रश्न। उत्तर प्रदेश का पुनर्गठन कब हुआ? एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को। ठीक है, एक अप्रैल उन्नीस सौ सैंतीस से इसे संयुक्त प्रांत के नाम से जाना जाता था, यूनाइटेड प्रोविंस के नाम से जानते थे। अठारह सौ अट्ठावन ईस्वी तक यूपी की राजधानी क्या थी? आगरा, है ना। ये सारे प्रश्न बहुत इंपॉर्टेंट है। अठारह सौ अट्ठावन तक यूपी की राजधानी थी आगरा। इसके बाद अठारह सौ अट्ठावन से उन्नीस सौ इक्कीस तक यूपी की राजधानी हो गई इलाहाबाद। ओके, इसके बाद उन्नीस सौ इक्कीस से अब तक यूपी की राजधानी है लखनऊ। ओके, तो याद रखिएगा, है ना, पहले आगरा हुआ करती थी अठारह सौ अट्ठावन तक, इसके बाद इलाहाबाद उन्नीस सौ इक्कीस तक, इसके बाद लखनऊ वर्तमान तक। ठीक है, उन्नीस सौ सैंतालीस से हिंदी को यूपी की प्रमुख राजभाषा की मान्यता दी गई। जब देश आज़ाद हुआ था तब यूपी की जो प्रमुख प्रमुख राजभाषा थी वो हिंदी थी। इसके बाद उन्नीस सौ नवासी से उर्दू को द्वितीय राजभाषा की मान्यता दी गई। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है सारे के सारे। ओके, वर्तमान में यूपी में कुल पचहत्तर जिले हैं, पचहत्तर डिस्ट्रिक्ट्स हैं, और यूपी का सबसे जो पूर्वी जिला है वो है बलिया।
ओके, यूपी का सबसे पूर्वी जिला बलिया है। यूपी का सबसे पश्चिमी जिला शामली है, याद रखिएगा, ठीक है। सबसे उत्तरी जिला है सहारनपुर और यूपी का सबसे दक्षिणी जिला है सोनभद्र, ठीक है। सोनभद्र एक ऐसा राज्य है जो, सॉरी, ऐसा जिला है जो चार राज्यों को, चार राज्यों की बाउंड्री को स्पर्श करता है, एमपी, झारखंड, बिहार तथा छत्तीसगढ़। इन चार राज्यों की जो सीमा रेखा है उसे एक अकेला जिला सोनभद्र टच करता है। ये एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। इसके बाद यूपी का जो राजकीय पशु है वो है बारहसिंघा, राजकीय पक्षी है वो है सारस, ठीक है, राजकीय पक्षी है सारस, राजकीय पुष्प है पलाश, ठीक है। और राजकीय चिन्ह क्या है वो ये जो है आपने देखा होगा, एक सर्कल है, दो मछलियां रहती हैं, धनुष और तीर बना रहता है, तो ये जो है इसका राजकीय चिन्ह है। 1938 में इसको स्वीकार किया गया था। ओके, एक बार देख लेना गूगल पे। ओके, मैं इसको इसमें इंक्लूड करना भूल गया। Then 1938 में इसको स्वीकार किया गया था। और राजकीय चिन्ह में दो जो मछलियां हैं ना वो अवध के मुस्लिम शासक का प्रतीक है, जो दो मछलियां हैं, ठीक है। इसके अतिरिक्त इसमें धनुष तीर भी बना हुआ है। ओके, इसके बाद ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एनसीआर नेशनल कैपिटल रीजन, जो राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र है उसमें उत्तर प्रदेश के कुल कितने जिले हैं? उसमें टोटल आठ जिले हैं उत्तर प्रदेश के। ओके, कौन कौन से हैं ये नाम याद रखना बहुत जरूरी है। ये सारे आठ के आठ नाम रट लीजिएगा, इससे क्वेश्चन पूछा जाएगा आपसे। गाजियाबाद, हापुड़, गौतम बुद्ध नगर, बुलंदशहर, बागपत, मेरठ, मुजफ्फरनगर और सबसे लेटेस्ट जो आया है वो शामली। ये सबसे नया है, इसमें शामिल होने वाला लास्ट ईयर इसको सम्मिलित किया गया था इसमें, ठीक है, एनसीआर क्षेत्र में। अभी फिर से कुछ तीन चार जो है जिले प्रपोज किए गए हैं एनसीआर में शामिल करने के लिए। ओके, वो हैं अलीगढ़, आपका बिजनौर, हाथरस एंड मथुरा, ठीक है। ये चार जिले प्रपोज किए गए हैं, आगे की जो है इनको भी एनसीआर में सम्मिलित किया जाए, पर अभी इस पे कोई ठोस निर्णय नहीं आया है। अगर आपसे पूछ लिया जाए तो आप याद रखिएगा ये चार जिले हैं। ओके, इसके बाद यूपी की सर्वाधिक लंबी सीमा रेखा क्या है? यूपी की सर्वाधिक लंबी सीमा रेखा जो है मध्य प्रदेश के साथ में है और न्यूनतम सीमा रेखा हिमाचल प्रदेश के साथ में है। यूपी का कौन सा जिला तीन तरफ से मध्य प्रदेश से घिरा हुआ है? ललितपुर, याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। यूपी का कौन सा जिला तीन तरफ से एमपी से घिरा हुआ है? ललितपुर, ठीक है। कल के वीडियो में मैंने बताया था कि एक मिनरल है, एक खनिज तत्व है जो यूपी में सिर्फ ललितपुर में पाया जाता है। वो कौन सा खनिज तत्व है मुझे बताइए, कौन सा मिनरल है जो ललितपुर में पाया जाता है? यूपी में सिर्फ एक डिस्ट्रिक्ट है जहाँ पर वो पाया जाता है। कल के वीडियो में ही मैंने बताया है, तो इसका आंसर मुझे आप कमेंट सेक्शन में करके लिखिएगा। ओके, ये आपका यूपी है, उसके उत्तर में ये भौगोलिक स्थिति है यूपी की, उसके उत्तर में शिवालिक पर्वत मिलते हैं आपको, है ना, और उसके वेस्ट में मतलब पश्चिम में यमुना नदी है, पूर्व में आपको गंड, गंडक नदी है, मतलब ये जो यूपी की बाउंड्री है वहाँ पे कहाँ खत्म होती है, ठीक है। इसके बाद यूपी के दक्षिण में यमुना नदी तथा विंध्य पर्वत श्रेणी है, ठीक है। और ये जो बांगर क्षेत्र है यूपी के अंदर, ये है ना, ये पूरा एक एक आ, मतलब सारा कुछ जीके कवर किया है इसी एक वीडियो के अंदर, तो इसमें कुछ भी मिलेगा आपको, ठीक है। बांगर क्षेत्र, इसमें ये जो है पुरानी जलोढ़ मिट्टी, जलोढ़ मिट्टी वो होती है जो नदियों के साथ बह बह कर आती है और जमा होती है, तो वो होती है जलोढ़ मिट्टी, ठीक है। तो पुरानी जलोढ़ मिट्टी मतलब पहले जहाँ पर नदी बह, नदियाँ अपना कोर्स जो अपना उनका बहाव क्षेत्र होता है उसको बदलती रहती है ना, तो पहले जो है वहाँ पर ये मिट्टी आके जमा हो गई, पर अब जो है, अब जब नदी में बाढ़ आती है तब भी नदी का पानी उन क्षेत्रों तक नहीं पहुँच पाता है, तो ये पुरानी जो जलोढ़ मिट्टी है उस क्षेत्र को बांगर क्षेत्र बोलते हैं। और जो नवीन जलोढ़ मिट्टी मतलब जहाँ तक बाढ़ का पानी पहुँचता है तो फिर से नई मिट्टी आ जाती है ना नदियों के साथ बह के, तो वो होती है नवीन जलोढ़ मिट्टी, काफ़ी उपजाऊ होती है, है ना, तो इसको बोलते हैं खादर क्षेत्र, ठीक है। तराई क्षेत्र कौन सा है? दलदली क्षेत्र आपका जो है शिवालिक जो रेंज है उसके बाद जो यूपी का क्षेत्र स्टार्ट होता है वहां पर तराई क्षेत्र है, दलदली क्षेत्र। मैदानी क्षेत्र में सर्वाधिक वर्षा कहाँ होती है? गोरखपुर में, और सबसे कम कहाँ होती है? मथुरा में, ठीक है। तो ये पॉइंट याद रखिएगा, मैदानी क्षेत्र में सर्वाधिक वर्षा होती है गोरखपुर में और सबसे कम कहाँ पर होती है? मथुरा में, ठीक है। पूर्वा क्या है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, कई बार पूछा जाता है। बंगाल की खाड़ी से आने वाले मानसून को यूपी में पूर्वा कहा जाता है, तो ये याद रखिएगा, पूछते हैं कई बार यूपी के परीक्षा में, ओके। पूर्वा किसे कहते हैं? यूपी में सबसे कम वर्षा कहाँ होती है? पश्चिमी गंगा मैदान में। सबसे कम वर्षा होती है यूपी में पश्चिमी गंगा मैदान में, और सबसे ज्यादा होती है तराई क्षेत्र में, ठीक है, ओके। और सहारनपुर की जो सीमा है वो, ये क्वेश्चन ये क्वेश्चन पूछा गया इसलिए बता रहा हूँ। सहारनपुर की सीमा किन राज्यों से मिलती है? उत्तराखंड, हरियाणा तथा हिमाचल प्रदेश के साथ लगती है सहारनपुर की बाउंड्री, ठीक है, ओके। क्षेत्रफल की दृष्टि से उत्तर प्रदेश का भारत में चौथा स्थान है। जब आप तमाम सारे स्टेट्स का एरिया देखते हैं तो यूपी की फोर्थ रैंकिंग है, नंबर वन पर है आपका राजस्थान, ठीक है, नंबर टू पर है एमपी मध्य प्रदेश, ठीक है, और नंबर थ्री पर है महाराष्ट्र, नंबर फोर्थ पर है आपका उत्तर प्रदेश। जबकि जनसंख्या के जब आप रैंक देखेंगे तो जनसंख्या में नंबर वन पर है। जनसंख्या की दृष्टि से नंबर टू पे कौन सा राज्य है, आप मुझे कमेंट सेक्शन में लिखकर बताइए।
की जनसंख्या की दृष्टि से भारत में सेकंड नंबर पे कौन सा राज्य आता है, ठीक है। उत्तर प्रदेश में कुल पारिस्थितिकी क्षेत्र कितने हैं? 20, याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट पॉइंट है सारे के सारे। उत्तर प्रदेश में कुल पारिस्थितिकी क्षेत्र हैं 20। उत्तर प्रदेश में कुल कृषि जलवायु क्षेत्र हैं 9, जबकि भारत देश में कुल कृषि जलवायु क्षेत्र हैं 15, ठीक है। तो ये सारे फैक्ट आप रट लीजिएगा, है ना, और ये पीडीएफ डाउनलोड कर लेना विदाउट फेल मेरे टेलीग्राम ग्रुप में जाके, और उस या तो एक दो बार उसको रिवाइज कर लेना, आपको सारे पॉइंट याद हो जाएंगे। अदरवाइज इस वीडियो को डाउनलोड कर लेना और इन बिटवीन 10-15 दिन बाद एक बार फिर से इसको देख लेना, सब याद हो जाएगा, ठीक है। चने का सर्वाधिक उत्पादन होता है बुंदेलखंड में, याद रखिएगा, जो चना है उसका सर्वाधिक उत्पादन होता है बुंदेलखंड में। आंवला का सर्वाधिक उत्पादन होता है प्रतापगढ़ में, ओके। आलू को अन्य प्रदेश में बेचा जाता है ताज ब्रांड के नाम से, ये भी पूछा गया प्रश्न है। आलू को अन्य प्रदेश में बेचा जाता है ताज ब्रांड के नाम से, ठीक है। पान की खेती कहाँ पर होती है? महोबा में। पान की खेती होती है महोबा में, ठीक है। फिर कुछ पुरानी योजनाएं हैं वो देख लीजिए कब शुरू हुई थी, ये अक्सर पूछी जाती हैं। किसान मित्र योजना, इसकी शुरुआत हुई थी 18 जून 2001 में, ठीक है। किसान मित्र योजना, इसकी शुरुआत हुई थी 18 जून 2001 में। किसान बही योजना ये उन्नीस सौ बानवे से चल रही है, ठीक है, किसान बही योजना। इसके बाद किसान वृद्धावस्था पेंशन योजना ये 2 अक्टूबर 2003 से चालू हुई है, किसान वृद्धावस्था पेंशन योजना, ठीक है। किसान क्रेडिट कार्ड योजना ये उन्नीस सौ अट्ठानवे से उन्नीस सौ निन्यानवे से चल रही है, ठीक है। इसके बाद ये देखिए इंपॉर्टेंट है, आम अनुसंधान एवं प्रशिक्षण केंद्र कहाँ पर है? आम के बारे में जो यहाँ पर रिसर्च होती है, ट्रेनिंग दी जाती है, वो सेंटर कहाँ है? लखनऊ में, याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। और ऐसा ही सेंटर है अमरूद के लिए, अमरूद प्रशिक्षण एवं प्रयोग केंद्रीय कहाँ पर है? इलाहाबाद में, ठीक है। तो आम लखनऊ में और अमरूद का अनुसंधान केंद्र प्रशिक्षण केंद्र कहाँ पर है? इलाहाबाद में, ठीक है। और यूपी के अंदर व्यक्ति के पास भूमि की अधिकतम सीमा कितनी है? एक आदमी मैक्सिमम कितनी भूमि पर अधिकार रख सकता है? वो है 18 एकड़। इससे ज्यादा की भूमि किसी एक व्यक्ति के पास नहीं हो सकती, ठीक है, ये रूल है 18 एकड़। भारत की प्रथम चीनी मिल ये यूपी के देवरिया जिले के प्रतापपुर में लगाई गई थी 1903 में, याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, ज्योग्राफी में भी पूछा जाता है। भारत की प्रथम चीनी मिल 1903 में यूपी के देवरिया जिले के प्रतापपुर में लगाई गई थी, ठीक है। यूपी की प्रमुख नकदी फसल, यूपी की प्रमुख नकदी फसल है गन्ना, ठीक है। नकदी फसल मतलब कैश क्रॉप, जिससे बहुत इनकम होती है किसानों की, ठीक है। तो यूपी की प्रमुख नकदी फसल है गन्ना। सीमांत कृषक किसे कहते हैं? एक हेक्टेयर से कम भूमि वाले किसान को सीमांत कृषक कहते हैं, ठीक है। भारतीय चारागाह एवं चारा अनुसंधान संस्थान कहाँ पर है? झांसी में। It's very important. भारतीय चारागाह एवं चारा अनुसंधान संस्थान कहाँ पर है? झांसी में, ठीक है। भारत में प्रथम कृषि विश्वविद्यालय कहाँ पर स्थापित किया गया था? पंतनगर में, ठीक है, भारत में, भारत की बात हो रही है, पहला कृषि विद्यालय एग्रीकल्चरल यूनिवर्सिटी कहाँ पर स्थापित की गई थी? पंतनगर में, ठीक है। अवनालिका अपरदन से प्रभावित जिला कौन सा है? इटावा, ठीक है, जो आपका अवनालिका अपरदन मैंने ज्योग्राफी में बताया हुआ है, नहीं किसी जगह पे ऐसे ऐसे बीहड़ से बन जाते हैं, है ना, तो वो आपका सारा कुछ कहलाता है अवनालिका अपरदन। इससे प्रभावित जिला कौन सा? इटावा, है ना। तभी वहाँ पे काफ़ी डाकू डकैत पाए जाते हैं, क्योंकि जो बीहड़ है उनमें छुपने की जगह बहुत मिल जाती है डाकुओं को, है ना। इसके बाद यूपी की सर्वाधिक प्रदूषित नदी कौन सी? यमुना नदी। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, क्योंकि ये जब भी प्रश्न आता है तो लोग गंगा मार ले टिक करते हैं, क्योंकि गंगा की सफाई के बारे में बहुत चर्चा होती है, यमुना की सफाई के बारे में इतनी चर्चा नहीं होती है, ठीक है, इसलिए यहाँ लोग नेगेटिव करते हैं। याद रखिएगा, सबसे ज़्यादा प्रदूषित नदी है यूपी की यमुना नदी, ठीक है। गंगा सबसे ज़्यादा प्रदूषित कहाँ है? कन्नौज से वाराणसी के बीच में। कन्नौज से वाराणसी के बीच में गंगा सबसे ज़्यादा प्रदूषित है, ठीक है। गंगा उत्तर प्रदेश के 28 जिलों से होकर बहती है, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, 28 जिलों से होकर बहती है गंगा यूपी में। इसके बाद कुछ इंपॉर्टेंट डैम है यूपी के, देखिए माता टीला बांध, ठीक है, ये किस नदी पर है? बेतवा नदी पर, इंपॉर्टेंट है काफी, याद रखिएगा। राजघाट बांध ये भी बेतवा पर है, और परीक्षा बांध ये भी बेतवा पर है। तो तीनों बांध जो ये हैं, माता टीला, राजघाट तथा परीक्षा, ये किस नदी पर है? बेतवा पर, ठीक है। बखीरा झील है, ये संत कबीर नगर में है। बखीरा, ये तीन झीलें हैं, याद रखिए। बखीरा झील संत कबीर नगर, फुलहर झील पीलीभीत में है और मोती झील कानपुर में है, ठीक है। तो तीन झीलें इंपॉर्टेंट है, पूछी जाती है परीक्षा में। इसके बाद यूपी में सिंचाई का क्रम देखिए, सबसे ज्यादा सिंचाई यूपी में नलकूप के माध्यम से होती है, ठीक है। इसके बाद नहर, फिर कुआं, इसके बाद अन्य। तो ये पॉइंट याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। सबसे ज्यादा यूपी में सिंचाई का साधन क्या है? नलकूप के द्वारा, ओके। इसके बाद नदियों के तट पर बसे कुछ शहर हैं, ओके, तो जो पूछे जाते हैं अक्सर परीक्षा में। मथुरा ये किस नदी पर है? यमुना नदी पर, है ना। ललितपुर बेतवा नदी पर, कन्नौज गंगा नदी, अयोध्या सरयू नदी, है ना, जौनपुर गोमती नदी, लखनऊ गोमती नदी और कानपुर गंगा नदी, ठीक है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट सिटीज़ और बहुत सारे सिटीज़ के अलावा हैं, तो आप अगर डिटेल में पढ़ना चाहेंगे तो वो यूपी स्पेशल की मेरी प्लेलिस्ट है, उसे आप पूरा कंप्लीट कर लीजिए, सब कवर हो जाएगा। ये इंपॉर्टेंट चीज़ें लेकर आया हूँ बस मैं इसमें, है ना। यूपी की सबसे लंबी नहर कौन सी है? शारदा नहर। यूपी की सबसे लंबी नहर है शारदा नहर। गोकुल बैराज परियोजना, ये पेयजल परियोजना है एक, गोकुल बैराज परियोजना पेयजल परियोजना है, ठीक है। रानी लक्ष्मीबाई बांध कहाँ पर है? ये भी जो है बेतवा नदी पर ही है। रानी लक्ष्मीबाई बांध बेतवा नदी पर है, ठीक है। यूपी में प्रथम वन नीति कब आई थी? उन्नीस सौ बावन में, याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है काफी ज्यादा, ठीक है। यूपी में प्रथम वन नीति आई थी उन्नीस सौ बावन में, यूपी में द्वितीय वन नीति आई उन्नीस सौ अट्ठानवे में, ठीक है, ठीक है। इसके बाद वन महोत्सव कब मनाया जाता है यूपी के अंदर? वन महोत्सव एक से सात जुलाई के बीच वन महोत्सव मनाया जाता है, ओके। यूपी का राष्ट्रीय उद्यान कौन सा है? दुधवा नेशनल पार्क, है ना, दुधवा नेशनल पार्क यूपी का राष्ट्रीय उद्यान उद्यान है, ये इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा।
इसके बाद वन्य जीव विहार, कुछ इंपॉर्टेंट वन्य जीव विहार हैं, ये पूछे आते हैं परीक्षा में, इसको अच्छे से याद रखिए। चंद्रप्रभा वन्य जीव विहार ये कहाँ पर है? चंदौली में, ठीक है। चंद्रप्रभा वन्य जीव विहार ये चंदौली में है, सबसे पहला वन्य जीव विहार है ये, ठीक है, सबसे पहला वन्य जीव विहार है यूपी का, ठीक है। इसके बाद दूसरा है महावीर स्वामी वन्य जीव विहार, ये कहाँ पर है? ललितपुर में, और ये सबसे छोटा है। महावीर स्वामी वन्य जीव विहार ललितपुर में है, सबसे छोटा है, याद रखिएगा। कैमूर वन्य जीव विहार ये कहाँ पर है? मिर्जापुर में। कैमूर वन्य जीव विहार ये है मिर्जापुर में, ठीक है। हस्तिनापुर वन्य जीव विहार, हस्तिनापुर वन्य जीव विहार ये है मेरठ में, ठीक है, मेरठ मुजफ्फरनगर में है, सबसे बड़ा है ये, ठीक है। तो हस्तिनापुर है सबसे बड़ा और महावीर स्वामी है सबसे छोटा, चंद्रप्रभा है पहला, जो जिसमें भी कुछ ऐसी इंपॉर्टेंट चीज होती है वो इंपॉर्टेंट हो जाती है, नहीं जिसमें कुछ अलग चीज मिल रही है, जैसे सबसे पहला वन्यजीव विहार तो इंपॉर्टेंट हो गया चंद्रप्रभा, है ना। महावीर स्वामी सबसे छोटा है तो इसलिए भी इंपॉर्टेंट है, हस्तिनापुर सबसे बड़ा है इसलिए भी इंपॉर्टेंट है। बाकी एक ये कछुआ वन्यजीव विहार है, ये कहाँ पर है? वाराणसी में, ठीक है। तो ये पांचों याद कर लीजिएगा। ऐसे कुछ पक्षी विहार हैं, तो जो है आपका नवाबगंज पक्षी विहार बहुत इंपॉर्टेंट है, ये ये पहला है इसलिए बहुत इंपॉर्टेंट है। नवाबगंज पक्षी विहार ये उन्नाव में है, ठीक है। लाख बहोशी, लाख बहोशी पक्षी विहार ये कन्नौज में है और ये सबसे बड़ा है, ठीक है। ऐसे याद रखो इसमें लाख लगा, लाख काफी बड़ा होता है ना, लाख बहोशी कन्नौज में है और ये सबसे बड़ा है। इसके बाद सांडी पक्षी विहार ये हरदोई में है, सांडी पक्षी विहार हरदोई में है। पार्वती औरंगा पक्षी विहार गोंडा में है, पार्वती औरंगा पक्षी विहार गोंडा में, ठीक है। बखीरा पक्षी विहार ये कहाँ पर है? संत कबीर नगर में, ठीक है। बखीरा पक्षी विहार संत कबीर नगर में है। सुरहाताल पक्षी विहार ये बलिया में है, ठीक है। सुरहाताल पक्षी विहार बलिया में है, जिसको लोकनायक पक्षी विहार के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है। सुरहाताल को लोकनायक पक्षी विहार के नाम से भी जाना जाता है। इसके बाद बेंती पक्षी विहार यह है कुंडा में, ठीक है। कुंडा कहाँ पर है? प्रतापगढ़ में, ठीक है। तो बेंती पक्षी विहार यह कुंडा में है, प्रतापगढ़ में, ओके। तो ये जो है इसको जो है भीमराव अंबेडकर पक्षी विहार के नाम से भी जाना जाता है। तो दो हैं आपके जिनके नाम अलग हैं, एक आपका सुरहाताल, इसको लोकनायक पक्षी विहार, बेंती जो पक्षी विहार है उसको भीमराव अंबेडकर पक्षी विहार के नाम से जाना जाता है, ठीक है, ओके। इसके अलावा ये जो आपका नवाबगंज पक्षी विहार है इसको भी चंद्रशेखर आजाद पक्षी विहार के नाम से जाना जाता है, शहीद चंद्रशेखर आजाद पक्षी विहार, ठीक है। इसके अलावा ये एक आठवां एक काफी इंपॉर्टेंट है, पटना पक्षी विहार, ये एटा जिले में है और चूंकि इसका नाम पटना है तो लगेगा कि बिहार में है, तो इसको याद रखिएगा, अलग चीज जो होती है वो इंपॉर्टेंट होती है। पटना पक्षी विहार एक तो सबसे छोटा है ये, ठीक है, इसका नाम पटना है जबकि है एटा में, ठीक है। तो ये वाला काफी इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। नवाबगंज का नया नाम बता ही दिया मैंने आपको, शहीद, शहीद चंद्रशेखर आजाद पक्षी विहार, ठीक है। यूपी में कुल पक्षी विहार है तेरह, थर्टीन है। ओके, यूपी का एकमात्र परमाणु विद्युत ऊर्जा केंद्र है नरौरा। कहाँ पर है ये? बुलंदशहर में। एकमात्र न्यूक्लियर पावर प्लांट है नरौरा, ठीक है। यूपी में भारतीय रेल के दो जोन हैं। दो जोन कौन कौन से? उत्तर मध्य रेलवे जोन तथा पूर्वोत्तर रेलवे जोन, ठीक है। उत्तर मध्य रेलवे जोन का हेडक्वार्टर कहाँ पर है? इलाहाबाद में, जबकि पूर्वोत्तर रेलवे जोन का हेडक्वार्टर है गोरखपुर में। इनके हेडक्वार्टर भी याद रखिएगा, पूछे जाएंगे परीक्षा में, इंपॉर्टेंट है। इसके बाद उत्तर प्रदेश गन्ना किसान संस्थान, ये कहाँ पर है? लखनऊ में, ठीक है। उत्तर प्रदेश गन्ना किसान संस्थान है लखनऊ में। उत्तर प्रदेश गन्ना अनुसंधान केंद्र कहाँ पर है? शाहजहांपुर में, ठीक है। इसके बाद दलहन अनुसंधान केंद्र कहाँ पर, इसमें लिखा नहीं है। दलहन अनुसंधान केंद्र ये कहाँ पर है? ये है कानपुर में, ठीक है। ये भी इंपॉर्टेंट है, पूछा जाता है कई बार। इसके बाद उत्तर प्रदेश कानपुर को यूपी का मैनचेस्टर भी बोला जाता है, मैनचेस्टर जहां पर सिल्क का काफी उत्पादन होता था। उत्तर प्रदेश के प्रमुख हवाई अड्डे कौन कौन से हैं, ये देखो जरा इंपॉर्टेंट है। चकेरी हवाई अड्डा कानपुर का है, नाम मात्र का है, कोई फ्लाइट वाइट नहीं चलती यहाँ से, अभी शायद शुरू हो गई है, न्यूज में था। चकेरी हवाई अड्डा कानपुर, खेरिया हवाई अड्डा आगरा, ठीक है, नाम याद रखना भैया, देखो इंपॉर्टेंट है, पूछ लिया जाता है, फ्लाइट चले चाहे ना चले। हिंडन हवाई अड्डा गाजियाबाद, ठीक है, हिंडन हवाई अड्डा अड्डा गाजियाबाद। जेबर हवाई अड्डा ये गौतम बुद्ध नगर में है, ठीक है। लाल बहादुर शास्त्री अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा वाराणसी, चौधरी चरण सिंह अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा लखनऊ, ओके, ताज अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा फिरोजाबाद। ये देखो, ये जरा ध्यान देना, ताज ये ऐसे लगेगा कि आगरा में है, चूंकि ताजमहल है ना आगरा में, जबकि फिरोजाबाद में है, तो याद रखना। ये सात पार्ट थे इंपॉर्टेंट जो मैंने बता दिया आपको। इसके बाद उत्तर प्रदेश की कुछ जनजातियां हैं, इनसे काफी क्वेश्चन पूछे जाते हैं, है ना। तो ये जो सहरिया जनजाति है ये कहाँ पर पाई जाती है? ललितपुर में। सहरिया जनजाति पाई जाती है ललितपुर में। बुक्सा या भोक्सा, है ना, ये पाई जाती है बिजनौर में, ठीक है। और यूपी की सबसे बड़ी जो जनजाति है वो है थारू। थारू जनजाति के लोग दीपावली को शोक के रूप में मनाते हैं। कल ही एक वीडियो में मैंने बताया है, ये थारू जनजाति के लोग दीपावली को शोक के रूप में मनाते हैं, वेरी इंपॉर्टेंट। इसके बाद यूपी की सबसे छोटी जनजाति है वन रावत, सबसे छोटी जनजाति है वन रावत, ओके। उत्तर प्रदेश कृषि अनुसंधान परिषद कहाँ पर है? लखनऊ में इसकी स्थापना हुई थी उन्नीस सौ नवासी में, 1989 में उत्तर प्रदेश कृषि अनुसंधान परिषद की स्थापना लखनऊ में हुई थी, ठीक है। तो ये सारे इंपॉर्टेंट यूपी से रिलेटेड जीके था, उसका ये पहला वीडियो है। इसके बाद अन्य पॉइंट्स मिले जो एग्जाम में पूछे गए हैं तो मैं इसका पार्ट टू लेकर आऊंगा, ठीक है। तब तक के लिए इसके आगे फिर जो करंट अफेयर्स है, ये चूंकि इस, इस वीडियो को भी मैं अपने जो एक जो करंट अफेयर्स की प्लेलिस्ट चला रहा हूँ, दो हैं अभी देखो VDO EXAM के लिए दो सीरीज चल रही हैं। पहली है आपकी यूपी करंट वाली एक जो सीरीज थी, इसी में ये आपका जीके भी ले लूँगा, है ना। तो यूपी करंट प्लस जीके, बाकी का जो कुछ भी करंट है वो सारा कुछ, ठीक। और दूसरी जो प्लेलिस्ट है वो है डेली प्रैक्टिस या टेस्ट सीरीज।
डेली प्रैक्टिस या टेस्ट सीरीज जो चल रही है जिसमें 20 क्वेश्चन देता हूँ मैं, जिसे आप लोग सॉल्व करते हैं और उसके आंसर कमेंट सेक्शन में लिखते हैं, ठीक है। तो ये दो चीज़ें चल रही हैं अभी फ़िलहाल। बाकी बहुत सारे लोग मैसेज कर रहे हैं आपके कंप्यूटर से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन के लिए, तो अगर लगता है तो मैं इसको एक दो दिन में ही शुरुआत कर दूंगा। कंप्यूटर से रिलेटेड दो तीन वीडियो डाल के पूरा कवर कर लेंगे, ऐसी मेरी आ, अभी आ, ऐसा सोच रहा हूँ करने के लिए, ठीक है। तो I hope आपको ये वीडियो पसंद आया है, तो अगर यार पसंद आया तो लाइक जरूर कर लेना भाई, लाइक कर देना, शेयर कर देना। इतनी मेहनत से सारा कुछ काम करता हूँ तो आप इतना तो करके जाना यार, ठीक है। बाकी चैनल तो सब्सक्राइब कर लिया होगा, नहीं किया है तो आप चैनल को सब्सक्राइब करिए। वीडियो की परीक्षा अगर आपको क्लियर करनी है तो फिर हंड्रेड परसेंट, ठीक है। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट नेक्स्ट वीडियो में। Good bye, take care.